कहने को देश की आन हूं, बान हूं, शान हूं, फिर भी सालों से कठपुतली बना सियासत की, हां मैं किसान हूं। पसीना बहाकर मिट्टी को सोना बनाया, धरती को चीर कर अन्न उगाया, उसी अन्न से देश ने अपनी भूख को मिटाया। मगर मेरी किस्मत में सिर्फ और सिर्फ रोना आया। मगर अब नहीं रोएगा देश का किसान, बहुत हुआ। अब किसान के पास हर अधिकार भी होगा और वो आजाद भी होगा। मेरे देश का किसान अब बाध्य नहीं होगा अपनी फसल को सिर्फ लाइसेंस धारक A P M C को ही बेचने के लिए। ये किसान का अपना फैसला होगा कि वो अपनी खून पसीने से उगाई फसल को किसे बेचे और किस दाम पर बेचे। pm modi ने तैयारी कर ली है एक केंद्रीय कानून लाने की। इस कानून के तहत एक राज्य का किसान अपने उत्पाद को दूसरे राज्य में ले जाकर भी बेच पाएगा। modi सरकार किसान को उसकी आमदनी पक्की करने का भी अधिकार देने जा रही है। सरकार उन्नीस सौ पचपन के उस आवश्यक वस्तु अधिनियम को बदल देगी और इस कानून से किसान के हाथों में बंधी बेड़ियों को खोल देगी। अब किसान को जहां ज्यादा फायदा मिलेगा वहीं पर वो अपनी फसल को बेच सकेगा। वो उत्पादन लागत से भी कम दाम पर अपनी मेहनत को बेचने के लिए मजबूर नहीं होगा। अब किसान खुद व्यापारी होगा, आत्मनिर्भर होगा। हाँ, प्रधानमंत्री modi आपको ये सबसे बड़ी आजादी दे रहे हैं। फिर भी अगर ये अधिकार आप तक ना पहुंचे तो पीएम को मत कोसिएगा, बल्कि पड़ताल कीजिएगा, क्योंकि कृषि मामलों में अंतिम अधिकार किसी भी कानून को अपने यहां लागू करने का राज्यों का ही होता है। सवाल अपने राज्य की सरकार से कीजिएगा। modi तो किसान की आय को दो हज़ार बाईस तक दोगुनी करने में जुटे हैं, उसे आत्मनिर्भर बनाने में डटे हैं।